अपने बयानों से विपक्ष की बोलती बंद करने वाले कांग्रेस के जाने माने नेता राशिद अल्वी जी हमारे साथ हैं। Raashid ji, SADHNA NEWS में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत शुक्रिया।
राशिद जी, जो सबसे पहले चर्चा की शुरुआत इस तरीके से करना चाहूँगी कि जिस तरीके से नक्सली हमले छत्तीसगढ़ में कांग्रेसी नेताओं के ऊपर हुए, कांग्रेस जो है पूरा एकजुट हो गई और रमन सिंह जी का इस्तीफा मांग रही है, तो क्या आपको नहीं लगता कि केंद्र सरकार की भी उतनी ही जिम्मेदारी है नक्सली हमले को रोकने के लिए जितनी राज्य सरकार की है? फिर भी केवल राज्य सरकार को निशाने पर क्यों लिया जा रहा है?
देखिए, मैं आपको बताऊंगा, ये बहुत अहम मुद्दा है, बहुत बर्निंग मुद्दा है। और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि मैं मुख्यमंत्री के इस्तीफे का मुतालबा करूं, बल्कि मैं कहूँगा मुख्यमंत्री को खुद इस्तीफा दे देना चाहिए। और ये बात मैं इसलिए कहूँगा, आज छत्तीसगढ़ के अंदर क्या वहाँ की जनता अपने आप को गैर महफूज नहीं समझेगी? इनसिक्योरिटी का एहसास नहीं होगा? जहाँ पे एक हज़ार बारह सौ आदमी पिछले एक हफ्ते लगातार तैयारी करने के बाद और हमला करते हैं, सरकार को मालूम नहीं है, उनकी इंटेलिजेंस को नहीं मालूम है, सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया है, लोग किस तरीके से मर रहे हैं। अथॉरिटी को चैलेंज है, सरकार को चैलेंज है। क्या इसके बावजूद कोई स्टेट गवर्नमेंट बाकी रह सकती है? उन्हें मुख्यमंत्री को खुद इस्तीफा दे देना चाहिए। आपका दूसरा सवाल है, क्या केंद्रीय सरकार जिम्मेदार नहीं है? देखिए, मैं आपको बताऊं, ये मुद्दा बहुत बार उठता है कि बहुत सारे टेररिज्म इस तरीके के जो मुद्दे हैं, नक्सलवाद, ये राष्ट्रीय मुद्दे हैं और ये बात हमेशा लगातार विपक्ष कहता रहा है, मीडिया भी कहता रहा है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कभी मीडिया ने भी और विपक्ष ने भी संविधान को बारीकी के साथ नहीं पढ़ा है। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है? मैं अपोजिशन से भी पूछता हूं और मीडिया से भी पूछता हूं, छत्तीसगढ़ के अंदर केंद्रीय सरकार का क्या रोल हो सकता था सिवाय इसके कि जो केंद्रीय सरकार के पास इंटेलिजेंस है, उस इंटेलिजेंस की रिपोर्ट वहां की सरकार को दे दी जाए, स्टेट गवर्नमेंट तक पहुंचा दी जाए। इसके अलावा दूसरा काम क्या कर सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट?
यही बात मैं आपसे करना चाह रही हूँ कि राष्ट्रीय स्तर
एक मिनट में अपनी पूरी बात पूरी करूं। केंद्रीय सरकार अगर पैरामिलिट्री फोर्सेस भेजेगी, चीफ मिनिस्टर के कहने से भेजेगी, उनको कहां जिम्मेदारी दी जाएगी? मुख्यमंत्री देगा।
केंद्रीय सरकार का कोई रोल नहीं है। इसीलिए सरकार चाहती थी कि कानून बनाया जाए। तब कहा गया कि फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर ये इंटरवेंशन है, मदाखलत है, दखल देना है। देश के फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर कोई दखल नहीं दिया जा सकता। देश तो मेरा और आपका सबका है। फेडरल स्ट्रक्चर बात की बात है, देश की चिंता पहले है। देश रहेगा तो हम सब रहेंगे, देश रहेगा तो कानून रहेगा। अगर जरूरत है संविधान में अमेंडमेंट की, 115, 115, 116 अमेंडमेंट हो चुके, अगर इसकी जरूरत है एक और अमेंडमेंट किया जा सकता है। लेकिन हमारी सरकार सबको साथ लेके चलना चाहती है। तमाम राजनीतिक दल,
लेकिन नक्सलवाद केवल छत्तीसगढ़ की समस्या नहीं है, नक्सलवाद तो पूरे देश के कई राज्यों में इस तरीके से फैला हुआ। आपको नहीं लगता कि केंद्र सरकार की कोई ऐसी ठोस पहल होनी चाहिए जिसकी राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोग कहें कि हाँ, भारत सरकार ने नक्सलियों के खिलाफ कोई कदम उठाया?
देखिए, कहा जाता है कि करीब करीब 200 जिले ऐसे हैं जहां प्रभावित हैं, लेकिन मैं इसे नहीं मानता कि पूरे 200 जिले प्रभावित हैं। किसी जिले के अंदर अगर एक छोटी सी जगह प्रभावित है तो ऐसा नहीं है कि पूरा जिला प्रभावित है। लेकिन ये बात भी आपकी ठीक है, इसे मैं मानता हूं। सिर्फ जिन राज्यों के अंदर विपक्ष की सरकारें हैं, सिर्फ वहीं पे नहीं है। जहां पे कांग्रेस की सरकारें, आंध्र प्रदेश में हमारी सरकार है, वहां भी नक्सली प्रॉब्लम है, दूसरी स्टेट के अंदर भी प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन सेंटर गवर्नमेंट हमेशा स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ स्ट्रेटेजी बना के इसका मुकाबला करना चाहती है और उसके लिए कानून बनाने की जरूरत है।
कहा जा रहा है कि कैसे पंजाब में आतंकवाद को खत्म किया गया, उसी प्रकार के कुछ स्टेप्स जो है नक्सल प्रभावित इलाकों के लिए भी लिए जाने चाहिए।
बिल्कुल मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक करता हूं, सख्ती के साथ निपटना पड़ेगा। देश के अंदर कानून का राज है, कानून को जो चुनौती देगा वो संविधान को चुनौती देगा, देश की जनता को चुनौती देगा। इसलिए नक्सलवादियों को या तो समझ में आना चाहिए क्या सही है क्या गलत है। देश उनका भी है, लेकिन उनको इस बात की इजाजत नहीं दी जा सकती कि बेगुनाह लोगों को सरेआम कत्ल कर दिया जाए, उन्हें मार दिया जाए। इसलिए सख्ती के साथ निपटना पड़ेगा। आपने पंजाब की मिसाल दी, बहुत अच्छी मिसाल दी। पंजाब के अंदर मेन रोल तो स्टेट गवर्नमेंट का था, कहीं भी अंदरूनी मामलात पे मुकाबला करने के लिए, चाहे नक्सलवाद हो चाहे दूसरे मामलात हों, स्टेट गवर्नमेंट को ही मुकाबला करना पड़ेगा। केंद्रीय सरकार जो मदद चाहेंगे वो मदद देगी। अगर केंद्रीय सरकार मदद देने से इनकार कर दे तो मैं जरूर मानूँगा कि केंद्रीय सरकार जिम्मेदार है। छत्तीसगढ़ में प्रधानमंत्री ने एकदम बयान दिया, पैरामिलिट्री फोर्सेस चाहिए, जिस तरीके की मदद की जरूरत है केंद्रीय सरकार तैयार है। तो केंद्रीय सरकार पे उंगली नहीं उठाई जा सकती है। केंद्रीय सरकार हर तरीके से मदद करने के लिए तैयार है। लेकिन मेरा मानना है कि यहाँ पे स्टेट सेंटर रिलेशनशिप को हमें रीडिफाइन करना पड़ेगा। ये बात मैं एक बार पार्लियामेंट में भी कह चुका हूँ। आज 60 साल 65 साल की आज़ादी के बाद जो रिश्ता प्रांतों का केंद्र के साथ है, स्टेट गवर्नमेंट्स का सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ है, आज समय आ गया है उस पे हम विचार करें, उस पे हम गौर करें कि क्या तब्दीली लानी चाहिए। आज हम जूझ रहे हैं टेररिज्म से, आज हम मुकाबला कर रहे हैं नक्सलवाद का, तरह तरह की समस्याएँ खड़ी हो रही हैं। ऐसे हालात के अंदर मेरा अपना मानना है केंद्रीय सरकार को ज्यादा ताकत देनी पड़ेगी ताकि प्रांत की सरकारों की मदद केंद्रीय सरकार ज्यादा अच्छे तरीके से कर सके।
राशिद जी, एक और चर्चा बड़ी ज़ोरों पर है, आपने भी देखा होगा, तमाम तरीके के सर्वे आ रहे हैं, न्यूज़ चैनल्स पर देखा होगा, अखबारों में पढ़ा होगा। नरेंद्र मोदी के आप काफ़ी बड़े आलोचक रहे हैं, लेकिन तमाम सर्वे बता रहे हैं कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद के लिए पहले उम्मीदवार हैं अगर जनता की नज़र से देखें, और राहुल गांधी का नंबर बहुत पीछे आता है।
देखिए, एक बात तो बुनियादी तौर पे मैं कहूँगा, राहुल गांधी से नरेंद्र मोदी जी का कोई मुकाबला नहीं है। नरेंद्र मोदी जी एक प्रांत के मुख्यमंत्री हैं। अभी तक राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी के, जिनके पूरे देश के अंदर कितने मुख्यमंत्री हैं, उनके लीडर हैं। मुख्यमंत्री चाहे राजस्थान हो, चाहे आंध्र प्रदेश हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे हिमाचल हो, दिल्ली हो, हरियाणा हो, ये मुख्यमंत्री सब राहुल गांधी को अपना नेता मानते हैं। राहुल गांधी देश के नेता हैं। इसलिए बुनियादी तौर पे ये जो कंपैरिजन है, ये जो मुकाबला है, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। रहा सवाल सर्वे का, देखिए आप भी जानती हैं, आप मीडिया के अंदर हैं, आज किस तरीके से मैनिपुलेट किया जा सकता है, और नरेंद्र मोदी जी मैनिपुलेट करने के अंदर बहुत माहिर हैं।
उनको ज़्यादा परसेंटेज लोग मानते हैं प्रधानमंत्री बनने के लिए। बड़े अदब से कहूँगा, नरेंद्र मोदी जी को तो बीजेपी तैयार नहीं है प्रधानमंत्री बनाने के लिए। नरेंद्र मोदी जी को तो उनके एलाई बिहार के मुख्यमंत्री उनके खिलाफ लगातार बयानात दे रहे हैं कि हम नहीं मानेंगे। तो इस तरीके से सर्वे करा के शायद उन लोगों के ऊपर किसी तरीके का दबाव डलवाने की कोशिश हो। नीतीश कुमार तो उन्हें बिहार के अंदर आने तक की इजाजत नहीं देते, वो बिहार में जा नहीं सकते।
चलिए, आप, आपने, आपने स्वयं ही कहा कि नरेंद्र मोदी एक राज्य के नेता हैं, जबकि राहुल गांधी को तमाम देश के मुख्यमंत्री अपना नेता मानते हैं। क्या ऐसा नहीं है? कई लोग ऐसा भी कहते हैं कि मजबूरन उनको अपना नेता मानना पड़ता है राहुल गांधी को, वो इम्पोज किए गए हैं।
देखिए, ये कहना बिल्कुल गलत है। कांग्रेस पार्टी के अंदर डेमोक्रेसी है। राहुल गांधी जनता ने चुन के उन्हें पार्लियामेंट के अंदर भेजा है। जयपुर के सेशन के अंदर पूरा, पूरे देश की कांग्रेस पार्टी वहां मौजूद थी। सारे मंत्री, सारे मुख्यमंत्री, हर लेवल का लीडर वहां मौजूद था। उन्होंने राहुल गांधी को अपना नेता माना है और सिर्फ इसी तरीके से नहीं चुना है। वहां का जो माहौल था वो अगर आपके पास उसकी सीडी हो तो आप उसे देखिए कि लोगों के अंदर कितना जोश था राहुल गांधी को अपना लीडर मानने के लिए।
जी,
तो ये विपक्ष के आरोप हैं और बेबुनियाद आरोप हैं।
आप कह रहे हैं कि लोगों के अंदर जोश है, वो कांग्रेस में तमाम संभावनाएं देख रहे हैं, लेकिन जो सर्वे की रिपोर्ट आ रही है उसमें यूपीए को काफ़ी घटते हुए दिखाया जा रहा है और एनडीए को काफ़ी बढ़त दिखाई जा रही है।
देखिए, जिन लोगों ने सर्वे किया है उनकी मेहनत की मैं इज्जत करता हूँ, लेकिन राजनीति सर्वे से नहीं चलती है। आप ये देखिए, पिछले पाँच साल के अंदर फैसला तो जनता करेगी। 2009 से लेकर अब 2014 में चुनाव होने वाला है। कितने चुनाव देश के अंदर हुए? केरला का चुनाव हुआ, कौन जीता? हमने सरकार बनाई। और विपक्ष के तमाम बेबुनियाद आरोपों के बावजूद महंगाई बढ़ी है, हम भी इसे मानते हैं।
जी,
आम आदमी की परेशानी महंगाई की वजह से बढ़ी है, लेकिन आम आदमी समझता है कि ये पूरी दुनिया की समस्या है, सिर्फ अकेले हमारे देश की समस्या नहीं है। इसके बावजूद विपक्ष तरह-तरह के हमारे ऊपर इल्जामात लगाता रहा। केरला के अंदर हमने सरकार बनाई, बंगाल के अंदर ममता जी उस वक्त हमारे साथ थी, मिलके चुनाव लड़े, हमने सरकार बनाई। आसाम के अंदर हमारी कोalition सरकार थी, हमने अपने बलबूते पे सरकार बनाई। हिमाचल के अंदर बीजेपी के पास था प्रदेश, हमने सरकार बनाई।
हमने कितनी सरकारें पिछले पाँच साल के अंदर देश की जनता ने हमें मौका दिया सरकारें बनाने का। तो इस तरीके के इल्ज़ामात और इस तरीके के सर्वे का कोई मतलब नहीं है। 2014 आएगा, आप भी देखेंगी कि एक बार फिर यूपीए थ्री सरकार बनाएगा।
आप कह रहे हैं इन सर्वे सर्वेज का कोई खास मतलब नहीं होता, लेकिन जिस तरीके से भ्रष्टाचार, महंगाई और जिस तरीके से पाकिस्तानी सैनिकों ने भारतीय सैनिकों के सिर काटे, चीन की लद्दाख में जिस तरीके से घुसपैठ हुई, ये सब कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिस पर कांग्रेस सरकार की काफ़ी किरकिरी हुई है। इन मसलों पर आपका क्या जवाब है?
देखिए, विपक्ष का काम ही ये है, वो सकारात्मक राजनीति करना भूल गया है, वो नकारात्मक राजनीति करता है। मैं इसके एक एक मुद्दे का आपको जवाब दूंगा और आपसे पूछूंगा कि आप मुतमईन हैं कि नहीं हैं। अगर आप मुतमईन ना हो तो आप कहिए कि हाँ मैं मुतमईन नहीं हूं।
जी।
पार्लियामेंट चलने नहीं देता, मुद्दों पर बहस नहीं करने देता। ये बीजेपी का किरदार और कैरेक्टर बन गया है। आपने तीन सवाल एक साथ किए। पाकिस्तान की बात, बिल्कुल हम इसकी निंदा करते हैं। हमारे सिपाहियों की गर्दन काट के उनको शहीद करके वो ले गया। क्या एनडीए के ज़माने में ये नहीं हुआ था? उस ज़माने में भी हमारे फौजियों की गर्दनें काट कर ये लेकर गए थे। पार्लियामेंट के अंदर हंगामा हुआ था। पार्लियामेंट पे हमला किसके ज़माने में हुआ था? बीजेपी के ज़माने में हुआ था। और मैं आपको याद दिला दूं, हमारी फौज को बीजेपी की सरकार ने, अटल जी ने हुक्म दे दिया था। जून का महीना था, यही वक्त चल रहा था, सूरज आग बरसा रहा था और तीन महीने तक हमारे फौजी तपती हुई धूप में बाहर खड़े रहे रेगिस्तान के अंदर। मुझे फौजियों ने बताया कि हम तलाश करते थे कि कहीं कोई पेड़ का साया हमें मिल जाए और थोड़ी देर खड़े हो जाएं। क्या किया आपने? क्या हमला किया? वापस फौजियों को वापस बैरक के अंदर भेज दिया। हमसे क्या तवक्को करते हैं आप? विपक्ष खुल के कहे कि पाकिस्तान पे हमला करो, क्या हमें हमला कर देना चाहिए? सिर्फ दो ही रास्ते हैं, चाहे चीन का मामला हो, आज चीन ने अपने आप को वापस बुला लिया। सिर्फ दो ही रास्ते होते, या तो बातचीत से मसला हल हो या फिर ताकत से मसला हल हो, जंग हो। शायद आप भी नहीं कहेंगी कि पाकिस्तान के साथ जंग कर दी जाए।
लेकिन जितने युवा हैं भारत में, वो चाहते हैं कि आप ताकत से मसलों का समाधान करें, कम से कम एक मैसेज तो जाए कि आप ताकतवर देश हैं।
देखिए, एक मिनट, मैं आपकी इस बात का भी जवाब दूंगा। पाकिस्तान के साथ क्या हम हमला कर दें या बातचीत करें? चीन के साथ क्या हम हमला करें या बातचीत करें? हमारी ताकत में कहीं कोई कमी नहीं है।
हमारे नौजवान के अंदर अगर ये जोश नहीं होगा कि ताकत के साथ फैसला हो तो फिर किसके अंदर वो जोश होगा? लेकिन जो सीनियर लीडर्स हैं, लीडर के लिए दो चीजें बहुत जरूरी होती हैं, फारसाइटेडनेस, दूर तक देखने की क्षमता, और थॉट, विचार। हमें विचार भी करना पड़ेगा और यह भी देखना पड़ेगा कि हमारे इस कदम का अंतरराष्ट्रीय राजनीति पे क्या असर पड़ेगा, आने वाले कल पे क्या असर पड़ेगा, आर्थिक स्थिति पे क्या असर पड़ेगा। तमाम बातों को सोचकर फैसला लेना पड़ेगा। क्या हम उस हद तक आ पहुंचे हैं जहां जंग जरूरी है? क्या हम उस हद तक आ चुके हैं जहां हमारी हर तरीके की बात नाकाम हो गई है? चीन के साथ विपक्ष यही कह रहा था कि आप बातचीत से मसले को हल नहीं कर सकते, हमने बातचीत से मसले को हल किया। चीन के प्रधानमंत्री यहां आए, बातचीत हुई, छह समझौते हुए। क्या आप कहेंगे कि नहीं ये सब गलत हुआ, हमें उसी वक्त हमला करके चाइना पे हमला कर देना चाहिए था और जंग कर देनी चाहिए थी? आप भी नहीं कहेंगी। कोई भी आदमी सूझबूझ रखने वाला ये बात नहीं कह सकता है।
चलिए, ये तो हुई विदेश नीति की बात, लेकिन राशिद अल्वी जी से हम जवाब जानना चाहेंगे कि भ्रष्टाचार पर उनका क्या नज़रिया है, देश में बहती महंगाई पर वो क्या कह रहे हैं। इस कार्यक्रम में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, बहुत जल्द लौटेंगे, बने रहिए हमारे साथ।